नमस्कार मैं पिंटू शिंग्यादव आप सभी का स्वागत करते हैं टेकनिकल दुनिया में दोस्तो अगर आप यूटूब क्रियेटर हैं तो आपको कई सारी चीजे जाननी ज़रूरी होती है अगर आप उस चीजों को नहीं जान पाते हैं उस अपडेट से आप रूबरू नहीं हो पाते हैं तो हो सकता है कि आपके चैनल के साथ प्रोब्लम हो जाए और इन फ्यूचर आप जाकर चैनल को डियाक्टिबेट भी नहीं कर पाएं अपने डैसबोर्ट को भी नहीं देख पाएंगे तो ऐसे ही तमाम अपडेट जो होती है वो मैं लेकर आता रहता हूँ ताकि जो है आप इससे इंट्रेक्ट रहें आप इससे रूबरू रहें और उस चीजों को इंप्लिमेंट करकर आप अच्छे तरीके से बहतर तरीके से अपने चैनल पे काम करते रहें इनहीं में से दो चीजे काउफ ही जादा इंप्लिमेंट है अगर आप थती 1st of October तक इस कारे को नहीं करते हैं तो हो सकता है कि आप अपने चैनल से हाथ धोना पड़ जाए और आप अपने चैनल से हाथ भी धो सकते हैं तो वो दो क्या चीजे है सबी यूटूबर्स के और उसको जो है अपने चैनल पर लागो करने की कोशिच कीजिएगा तो डो अपडेट क्या है पूरी जानकारी बताओंगा लेकि उसके पहले हमाई चैनल टेक्निकल दुनिया को सब्सक्काइब करकर जरूर जो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं दोस्तों बात करें त 30 हां 30 ओफ माई तक जो है वो आपको एक चीज यूटूब करने के लिए कहा था और वो था टेक्स इनफॉर्मेशन को लेकर तो जो लोग 30 ओफ माई तक अपने टेक्स इनफॉर्मेशन की पूरी डीटेल अगर फिल नहीं किये हैं तो उनका पैसा जो इस टैक्स है उसके एक होगा तो आपका काफी जादा पैसा 24 परशेंट जो है वो पैसा ओबर ओल अर्निंग का कटने वाला है तो काफी जादा बेहतर अपडेट था और इस चीज को नहीं किये हैं उनको बड़ा दिक्कत है क्योंकि उनका जादा पैसा कट जाएगा इसके अलावा जो नई अपड काड में कोई और नाम है आपके Google Adsense में कोई और नाम है तो उसको आप edit करकर match कर लीजिए otherwise नहीं करते हैं तो 31st of October के बाद आपकी जो tax information वाली policy है वो खत्म हो जाएगी और आपको जादा पैसा अपने earning का देना पड़ेगा और हो सकता है कि आपके जो Google Adsense account है वो भी disable हो सकत है तो यह काउफ जादा important update है उन लोगों के लिए जिनका channel already monetize हो चुका है जिनका channel monetize नहीं हुआ है तो उनके लिए तो यह चीज़िया भी जरूरी है भी नहीं दूसरा जो है वह और बहुत जादा important है और दूसरा मैंने आपको बताया था कि आप अपने चैनल को security point of view से औ अगर आप on नहीं करते हैं तो आपका dashboard आने वाले शमय में नहीं खुलेगा और उसका जो features वह आप नहीं देख पाएंगे और हो सकता है कि आप अगर two step verification नहीं करते हैं तो आपका channel भी monetization भी disable हो जाए तो यह दियों खास important है YouTubers के लिए नए YouTubers के लिए पुराने YouTubers के लिए आप उस सारी चीजों की शुविदा जो है वो नहीं प्राप्त कर सकते हैं तो यह जानकारी था मुझे लगा बताना चाहिए ताकि ऐसे हजारों लोग हैं जो इस प्रकार की समस्याओं से जुचते हैं जिनको जानकारी नहीं होती है और बाद में problem आती है तो वो कावफी ज लिंक है वहां जाकर आप मुझे फोलो कर सकते हैं आप सभी को बहुत बहुत धन्य बाद नमस्कार